हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका पुनः स्वागत है। आज हम एक नए विषय पर चर्चा करेंगे कि म्यूचुअल फंड में निवेश एसआईपी के द्वारा ही क्यों करना चाहिए। और एक हमको अपने जो है यूट्यूब पे चैट पे के द्वारा क्वेरी की गई है कि मिस्टर जावेद खान जी हैं, उनको 15 साल में एक करोड़ रुपए इकट्ठा करने, तो उसके लिए किस तरह से अपनी एसआईपी में इन्वेस्टमेंट करें कि उनका ये गोल पूरा हो जाए।
ऑल इंडिया का
तो जावेद जी के लिए सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि ये उनको 15 साल में एक करोड़ रुपए क्यों चाहिए, या उनका कोई गोल है, जो गोल है तो उसकी आज की डेट में क्या वैल्यू है, कितना पैसा खर्च हो रहा, तो इसमें थोड़ा सा आसानी हो जाएगी। पहले हम चर्चा करेंगे कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट एसआईपी के द्वारा ही क्यों करना चाहिए। वैसे इस विषय पे हमने थोड़े वीडियो पहले बना भी लिए, लेकिन आज सबकी डिमांड पर फिर दोबारा थोड़ा सा इस पर चर्चा करेंगे विस्तार से।
का चल रहा है।
एसआईपी में देखिए, सबसे पहली चीज़ तो रुपी कास्ट एवरेजिंग का फ़ायदा मिलता है। रुपी कास्ट क्या होती है, इसको आज हम थोड़ा साधारण भाषा में समझेंगे कि जब मार्केट नीचे आएगी उस समय हमारा जो पैसा लगा हुआ है वो नीचे चला जाए, चला आएगा, उसकी वैल्यू नीचे आ जाएगी, यानी कि एक तरफ से सेल लग जाएगी, डिस्काउंट पे हमको जो है कम दाम पे मिलना शुरू हो जाएगा। तो उस समय हमको चाहिए एडिशनल परचेज और शुरू कर दें। तो ये एसआईपी के द्वारा ही इन्वेस्टमेंट करें। अब मान लीजिए किसी ने एक हज़ार रुपये की, आज हम एक हज़ार का ही अमाउंट लेंगे क्योंकि कई लोग सोचते हैं कि मेरे पास तो कभी ना तो बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार होंगे और ना ही हम पैसा लगा पाएंगे। इसमें जो है म्यूचुअल फंड में ऐसा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होगा कि जो छोटे लोग या मध्यम श्रेणी के लोग कर सकें। म्यूचुअल फंड आप एक हज़ार, कुछ फंड में पाँच सौ रुपये, सौ रुपये से भी कर सकते हैं। वैसे करना सबको चाहिए। मान लीजिए आपने बीस साल का गोल लिया और एक साल दो साल बाद ही मार्केट नीचे आ गई, आपके फंड वैल्यू कम हो गई, तो उस समय आपको एसआईपी बंद नहीं करना है। ये समझिए कि मार्केट ने आपके लिए जो है एक सौगात दी है, उपहार दिया, अवसर दिया कि आप इसमें अपना इन्वेस्टमेंट और बढ़ा दें। अगर इन्वेस्टमेंट ना बढ़ावें तो उसको कंटिन्यू रखें। इसको आप इस तरह से भी समझ लीजिए कि आपने सोना खरीद करके रखा अपने पास,
ये फ्यूचर तो नहीं
दस ग्राम सोने की वैल्यू आज की डेट में जैसे फिफ्टी टू थाउजेंड है, जब उसकी वैल्यू जो है फोर्टी फाइव थाउजेंड आ जाएगी तो क्या आप अपना गोल्ड बेच देंगे? उस समय आप कोशिश करेंगे कि अगर आपके पास पैसा है तो हम और खरीद करके अपने पास सोना रखें। उसी तरह से म्यूचुअल फंड में जब भी मार्केट नीचे आवे, यानी भी यानी कि जो यूनिट्स की वैल्यू होगी वो नीचे आएगी, नेट असेट वैल्यू, आप और ज़्यादा यूनिट्स खरीद पाएंगे, जिससे आपकी यूनिट्स ज़्यादा इकट्ठा होंगी, ज़्यादा मात्रा में आएंगी।
लिमिटेड का चलिए।
जब आप बेचेंगे जो रेट होगा वही मिलेगा।
इसलिए सभी लोगों को चाहिए कि म्यूचुअल फंड में एसआईपी के द्वारा इन्वेस्टमेंट तो ज़रूर करें। और एसआईपी की तुलना आप मॉर्निंग वॉक से भी कर सकते हैं। जो लोग सुबह सैर करने जाते हैं, बिना किसी खर्च के अपने स्वास्थ्य को जो है मेंटेन रखते हैं, उसी तरह से एसआईपी भी आप छोटे छोटे अमाउंट से करेंगे तो आपकी वेल्थ क्रिएट होगी, जो कि आगे चल कर के कोई बड़ा आपका गोल अचीव होगा, उसके लिए कभी कोई परेशानी नहीं होगी। अब जावेद जी ने एक चीज़ जो पूछी थी उनके विषय में यही कहना है कि वो या तो जो है साथ में ये और क्लियर करके लिख दें कि उनका गोल क्या है, उस गोल के लिए आज की डेट में कितने पैसे क्या हो सकता है, इन्फ्लेशन के हिसाब से उसकी वैल्यू क्या होगी जा कर के उस समय, तो उस हिसाब से थोड़ा कैलकुलेट करने में आसानी होती। लेकिन इन्होंने जो पूछा, इनकी क्वेरी का जवाब ये है कि एक करोड़ पंद्रह साल में प्राप्त करने के लिए अगर बारह परसेंट के हिसाब से रिटर्न आ रहा तो ये इक्कीस हज़ार एक सौ रुपये की अपनी एसआईपी शुरू कर दें, कंटिन्यू चलाते रहें। और अगर बारह पंद्रह परसेंट माने तो इनको जो है सोलह हज़ार तीन सौ रुपये की एसआईपी करनी चाहिए, इनके गोल आसानी से अचीव हो जाएंगे। एक बात और कहना चाहेंगे कि म्यूचुअल फंड में एक डिस्क्लेमर क्लाज भी है कि म्यूचुअल फंड में गारंटी की कोई रिटर्न नहीं हो, गारंटीड रिटर्न नहीं होते कि कोई ये सोच के चले कि हमको पंद्रह साल में जो है हम पंद्रह परसेंट रिटर्न आएगा। हो सकता है आपको पंद्रह परसेंट रिटर्न बारह साल में ही आ जाए, तेरह साल में ही आपका गोल अचीव हो जाए। जैसे आपका गोल अचीव हो उस समय अपना प्रॉफिट बुक करके जो है पैसा सेफ मोड में रख लेना चाहिए। या पंद्रह साल का आप वेट कर रहे हैं लेकिन आपका बारह साल में ही या तेरह साल में हो गया, तो पंद्रह साल का वेट नहीं करना। जावेद जी जैसे आपको जो है पंद्रह एक करोड़ रुपए इकट्ठा हो जाए, आप तुरंत उसको सेफ मोड में रख लें। या ना सोचे कि मार्केट अभी और बढ़ेगी, जब आपका गोल निकट आया, टाइम हुआ है पंद्रह साल का, पता चला मार्केट ने जो है बारिश मोड में चली गई और आपका लॉस हो गया। तो उससे बचने के लिए यही है कि जैसे आपका गोल या टारगेट अमाउंट दोनों पूरे हों, तुरंत अपना प्रॉफिट बुक कर लें, उसके बाद नई प्लानिंग करें, क्योंकि म्यूचुअल फंड के रिटर्न गारंटीड नहीं होते, कितने साल में इतने होंगे, लेकिन रिटर्न आएगा इस बात की श्योरिटी होती है। आशा की जाती, कल्पना की जाती है। सभी लोग इससे सहमत होंगे, समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया इस तरह से और क्वेरी करते रहें, जवाब दिए जाएंगे। हम लखनऊ बेस्ड कंपनी है, हमारी कंपनी में फाइनेंशियल सर्विसेज सारी दी जाती हैं। हाँ, अभी मुझे ये याद आया एक और जो है, ये निकुंज पटेल जी ने क्वेरी की है कि इनको एसटीपी करनी है, इनके पास एक लाख रुपए है, तीन साल इनको पैसे की ज़रूरत नहीं है, तो इनके इनका क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर नहीं हो रहा। वैसे एसटीपी करने के लिए जब पैसा आप किसी म्यूचुअल फंड में रखेंगे, अपना किस फंड में रखा है ये तो आपको ही मालूम होगा, अगर पूरा लिखे होते तो मैं विस्तार से बता रहा। एक S T S W P का फॉर्म आता, सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, वो आप जो है भर करके जिस ए एम सी, जिस म्यूचुअल फंड कंपनी में रखा है उसमें भर करके देंगे। उसमें आपका ये पूछा जाएगा कि आपका फोलियो नंबर है, कौन सी स्कीम है, कौन सी स्कीम में पैसा लगा म्यूचुअल फंड की और कितना अमाउंट किस डेट में सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान के द्वारा चाहते हैं, ये पूछा जाएगा। आपके पास पैसा उस पर्टिकुलर डेट में आता रहेगा। ये एएमसी को आपको रिक्वेस्ट करना होगा। या अगर मान लीजिए आपने किसी एडवाइज़र के द्वारा इन्वेस्टमेंट किया है तो अपने एडवाइज़र से कहेंगे, वो आपकी पूरी तरह से हेल्प करेंगे और किसी तरह की कोई समस्या नहीं आएगी। फिर भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे ज़रूर संपर्क करें, हमारे चैट बॉक्स में लिखें या हमारे फ़ोन नंबर पर करें करें संपर्क, तो आपको हमारे यहाँ से ये सुविधाएं भी उपलब्ध कराई जा सकती हैं। आप सभी लोग इसके विषय में समझ गए होंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जिन लोग जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब करें और अपने लोगों को जो है शेयर करें, जिससे कि वो भी लोग इससे लाभान्वित हो सकें। धन्यवाद, नमस्कार।